हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube Channel पे। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले मैं आप सभी को ये बताना चाहूँगा कि बैच फाइव का क्लास स्टार्ट हो चुका है। आज फर्स्ट डे था, तो जिनका भी छूटा है वो कल तक अपना आईडी बना के डिपॉजिट करके भेज देंगे, ताकि दिक्कत ना हो। एक दिन का क्लास है चलेगा, लेकिन अब दो दिन का तीन दिन का रहेगा तो नहीं चल पाएगा। और बाकी आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, काफ़ी सपोर्ट कर रहे हो आप लोग, चैनल ग्रोथ हो रहा है मेरा, और मैं अच्छे अच्छे कंटेंट आपके लिए लाता रहता हूँ और आगे लाता रहूँगा। तो नए लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। अभी दिन में मैंने एक वीडियो डाला हुआ था और अभी तक सेवेंटी एट डॉलर का प्रॉफिट हो चुका है। और ये क्लास ख़त्म करने के बाद मैं ये ट्रेड कर रहा हूँ, ये वीडियो बना रहा हूँ, तो देखते हैं हो सकता है तो हंड्रेड डॉलर पहुँचाएंगे आज। देखो मैं ट्रेड तो बहुत कम करता हूँ, अपना टारगेट डन करके फिर निकल जाता हूँ मार्केट से। लेकिन आज मुझे पता नहीं क्यों थोड़ा मार्केट ठीक ठाक लगा था और अच्छे अच्छे लेवल मिल गए थे, तो मैं ट्रेड करता चला गया, करता चला गया, ठीक ना। तो चलो आगे स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कोई अच्छा सा मार्केट कहीं मिल जाए फिर। तो यहाँ डाउन के लिए जा सकते हैं दोस्तों। इवनिंग स्टार के की लेवल का रिट्रेसमेंट हो चुका है और ये अपनी ट्रेडिंग कैंडल है, लेकिन एंट्री मुझे सेफ चाहिए और ऊपर और ऊपर जाए। चलो एंट्री मिस हो गई। आपको बता देता हूँ, देखो इवनिंग स्टार का की लेवल है, इसका रिट्रेसमेंट देके कंटिन्यूएशन देके ये अपनी ट्रेडिंग कैंडल थी, यहाँ पे ट्रेड कर सकते थे, ठीक ना। लेकिन चलो कोई बात नहीं है, ट्रेड निकल गया अपना। इसको हंड्रेड परसेंट रेड ही बनना था इस कैंडल को। तो दूसरे चार्ट पे देख लेते हैं, कहीं भी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो ट्रेड लेके हंड्रेड कोशिश करेंगे पूरा करने के लिए भाई, ठीक ना। तो वेट करते हैं। और यहाँ एक Common level है, देख सकते हो। तो ये कैंडल अगर जो ऊपर गई तो मैं डाउन के लिए ट्रेड लूँगा। थर्टी सेकेंड के आसपास और ऊपर जाए और ऊपर। चलो मैंने दो ट्रेड डाउन डायरेक्शन के लिए ले लिया है। उसका रीज़न आपको पता है कि ये Common level, इसकी वजह से मैंने डाउन के लिए ट्रेड लिया है, वो भी दो ट्रेड ले लिया है फाइव फाइव हंड्रेड का।
तो वेट करते हैं, देखते हैं। मेरे अकॉर्डिंग इस कैंडल की क्लोजिंग उस common level के नीचे होनी चाहिए, अंदर होनी चाहिए। तो वेट करते हैं, देख रहे हो फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और लास्ट टाइम पे भी हो सकता है भाई, ऐसे बहुत होता है, ठीक ना। तो वेट करते हैं और देख सकते हो ट्रेड अपना विन हो गया है। तो कितना 78 था, 89 हो गया है। तो आगे बहुत संभल के देखो, गैप डाउन किया था इसने उस लेवल को ब्रेक करने के लिए, तो ये रिटर्न नहीं आएगी ये कैंडल, ठीक ना। और अच्छी एंट्री मिली तो मैं आपके लिए ट्रेड लूँगा यहाँ पे, क्योंकि जिनका गैप अप गैप डाउन का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा उनको पता होगा। वेट करते हैं और नीचे आ जाए और अरे रे मैंने कहाँ ट्रेड लिया और कहाँ लग गया ट्रेड, देख रहे हो। तो देखते हैं, चलो ये ट्रेड अपना लग रहा है लॉस हो जाएगा। ट्रेड लेने का रीज़न ये था, इस कैंडल ने विक से उस लेवल को टच किया था, फिर गैप डाउन किया गया था इस लेवल को ब्रेक करने के लिए, लेकिन देख रहे हो फ्लक्चुएशन की वजह से मैंने ट्रेड कहाँ लगाया और कहाँ लग गया। चलो कोई बात नहीं है, चलो लेवल तो ब्रेक हो गया भाई, श्योर है, देख रहे हो। अभी मार्टिंगल यूज कर लेंगे अभी, ठीक ना। कितना 83, यहाँ पे देख सकते हो ओवरलैपिंग भी हुई है, लेकिन हम ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक ना। चलो दूसरे चार्ट पे देख लेते हैं भाई। वैसे टारगेट से एबव हो गया तो बहुत ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत है नहीं, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि 100 कम से कम पहुँचा दूँ। तो यहाँ देख सकते हो Common level है, वेट करते हैं इस कैंडल की क्लोजिंग देखते हैं, फिर उसके बाद में फिर ट्रेड करेंगे। तो अभी तो मार्केट को वहाँ तक पहुँचना है, इस लेवल तक, फिर रिजेक्शन आएगा, देखते हैं। और नीचे थोड़ी एंट्री मिले तो फिर आपके लिए जाऊंगा, क्योंकि अभी मार्केट को वहाँ तक पहुँचना है, फिर रिजेक्शन वहाँ से आना है। चलो एंट्री मिस हुई है, लेकिन कोई बात नहीं है, फिर भी ठीक ठाक एंट्री मिल गई, ठीक ना। तो मेरे अकॉर्डिंग अभी कैंडल को रिजेक्शन इस लेवल से आना चाहिए कि यहाँ तक मार्केट को कम से कम जाना चाहिए, फिर रिजेक्शन आना चाहिए। देखते हैं, क्योंकि बीच में कोई लेवल है नहीं यहाँ पे एक्चुअली। तो वहाँ पे जाने के बाद ही कैंडल को या तो ब्रेक करे या फिर उसी लाइन पे क्लोज करे, फिर देखते हैं। तो दोस्तों इस तरह से सीखना है तो आ जाओ, बैच फाइव स्टार्ट हो गया है। और जिनको भी यार अच्छे से सीखना है ना वो आ जाएं, सीख लें, प्रैक्टिस कर लें, फिर लाइव पे ट्रेड करें, ठीक ना, और प्रॉफिट करें अपना। चलो ट्रेड विन हो गया, एट्टी एट हो गया है। अभी बारह डॉलर अभी कम है हंड्रेड में, तो कहीं और देखते हैं, कोई लेवल अच्छा सा मिल जाता है तो फिर पूरा करते हैं उसको। चलो ये टेललेस कैंडल को देख के मैंने ये ट्रेड लिया है, ठीक ना। हालांकि ये कभी-कभी फेल भी हो जाता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। वेट करते हैं, अपने पास इतना अमाउंट है कि हर कैंडल पे ट्रेड कर सकते हैं, ठीक ना। तो टेललेस कैंडल के बाद सेम कलर की कैंडल आती है, लेकिन देखते हैं इसमें फ्लक्चुएशन ज़्यादा है और लग रहा है कि ये ट्रेड अपना लॉस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी मार्टिंगल यूज कर लेंगे, कर लेंगे अगर जो लॉस हो गया तो, ठीक ना। लेकिन देख सकते हो विन हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। नाइन्टी थ्री जो मेरे स्टूडेंट हैं उनको पता होगा इसके बारे में, इस कैंडल के बारे में। चलो दूसरे चार्ट पे देख लेते हैं। और यहाँ पे इस कैंडल ने उसको इंगल्फ किया है, तो यहाँ पे एक रेड कैंडल आ सकती है, लेकिन एंट्री अपनी मिस हुई है, ठीक ना। लेकिन वेट करते हैं, ऊपर विक कोई खास है नहीं, तो इसमें नीचे विक हुआ, यानी टेललेस कैंडल ये भी हुआ, तो ये अपना श्योर शॉट है। जिन्होंने श्योर शॉट का वीडियो देखा, देखो इस कैंडल ने इसका एफ एफ एल सी किया यानी इंगल्फ किया, और ये कैंडल अगर जो टेललेस कैंडल होती है उसके बाद में फिर यहाँ पे लेकिन लेवल नहीं होना चाहिए, इवनिंग मॉर्निंग स्टार का की लेवल भी है, तो यहाँ पे वो लेवल वो श्योर शॉट फेल हो सकता है। लेकिन चलो यही कैंडल देखो हैमर बन रही है, दूसरे चार्ट पे देखते हैं, यहाँ पे अपॉर्चुनिटी नहीं है। ये देखो दोस्तों ये डार्क क्लाउड कवर बन गया था, ये common level का फेक ब्रेकआउट था, लेकिन एंट्री मिस हुई और ऊपर मिले और ऊपर।
चलो मैंने डाउन के लिए, अरे यार फ्लक्चुएशन की वजह से कहाँ लग गया, मैंने डाउन के लिए लिया है। रीज़न आपको पता है, देख सकते हो Common level, यहाँ फेक ब्रेकआउट दिखाया, फिर यहाँ पे एक रेड कैंडल आनी है, लेकिन एंट्री अपनी मिस हो गई है, ठीक ना। वेट करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, एक आध ट्रेड लॉस होगा तो भी हम रिकवर कर लेंगे, ठीक ना। चलो फेक ब्रेकआउट दिखाने के बाद भी मार्केट फिर से ऊपर गई, एक ग्रीन कलर की कैंडल बनी है अभी 87। मैं अमाउंट बढ़ा के ले लेता हूँ और अब की वाले ट्रेड में ख़त्म करते हैं फिर 100 पूरा करके। तो देख लेते हैं कहाँ अपॉर्चुनिटी मिल रही है। नहीं नहीं कर सकते यहाँ, वेट करते हैं। वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है, कोई बात नहीं है। देख सकते हो यहाँ डाउन ट्रेंड है, लेकिन इस कैंडल की क्लोजिंग एबनॉर्मल कैंडल होगी तो ट्रेड नहीं करेंगे भाई, एबनॉर्मल ही ये बहुत बड़ी कैंडल बन गई। यहाँ भी देख सकते हो। चलो कोई दूसरे चार्ट पे देखते हैं, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाए। यहाँ भी नहीं करने लायक है, यहाँ भी नहीं है अपॉर्चुनिटी। माइक्रोसॉफ्ट पे देखते हैं, इस कैंडल की साइज बहुत बड़ी है भाई, लेवल नहीं मिलेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं, अपना टारगेट डन है, कोई ज़रूरी नहीं है। मैं तो ऐसे बस सोच रहा था कि हंड्रेड पूरा कर दूँ, हाँ, तो उसकी वजह से ट्रेड कर रहा था मैं, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। चलो तो देखते हैं इस कैंडल की क्लोजिंग, उसके बाद में फिर यहीं पे ट्रेड करके ख़त्म करेंगे। और थोड़ा ऊपर जाए, मैं सोच रहा हूँ सेफ्टी मार्जिन से, जिनको मेरे श्योर शॉट के बारे में पता होगा देख सकते हैं, लेकिन ये टेललेस कैंडल नहीं है तो यहाँ पे लॉस हो सकता है।
लेकिन मैंने लास्ट टाइम पे एंट्री, चलो अच्छी एंट्री लग गई है, मैंने ले लिया है। तीसरी कैंडल मैक्सिमम टाइम आती ही आती है भाई, मैंने नोटिस किया है। प्लस अगर जो इसमें विक नहीं होती ऊपर साइड में तो ये श्योर शॉट था अपना, ठीक ना। लेकिन कोई बात नहीं, देख लेते हैं। और यहाँ पे तीसरी कैंडल रेड बननी थी, मैक्सिमम टाइम रेड बनती भी है, ठीक ना। लेकिन ये तो अपना श्योर शॉट भी है, तो वेट करते हैं। चलो ट्रेड अपना विन हो गया। मैं चाहता तो यहाँ पे 2000 का ले सकता, सत्तानवे, तो अब इतना बड़ा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक ना। 400 का लेते हैं कि 100 कम से कम पूरा हो जाए, ठीक। चलो कोई एक जगह देखते हैं, चलो यहीं पे मैं ले ले रहा हूँ, ठीक ना। वेट नहीं करेंगे ज़्यादा क्योंकि ट्रेंड डाउन है। और यहाँ पे देख सकते हो बायर को इंगल्फ किया गया है सेलर के द्वारा, तो एक आध कैंडल बन सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। और एक्सपीरियंस भी हो गया है भाई ट्रेड करते करते, तो इतना प्रॉब्लम नहीं होता है, ठीक ना। जितना टाइम आप दोगे, चार्ट को देखोगे, चार्ट को समझोगे, देखो लेवल्स हमेशा नहीं मिलते भाई, पैटर्न हमेशा नहीं मिलते, लेकिन चार्ट आपको बता देगा किस तरफ वो जाने वाला है, क्या होने वाला है, ठीक ना। तो चलो लग रहा है ये ट्रेड अपना लॉस हो जाएगा, लेकिन विन हो गया लास्ट टाइम। अरे रिफंड हो गया भाई। साइड में कोई लेबल है, अच्छा डबल जीरो है, राउंड नंबर। चलो मैंने दो ट्रेड अप डायरेक्शन के लिए ले लिया है, उसका रीज़न साइड में अपना राउंड नंबर है उसकी वजह से लिया है, क्योंकि वहीं से रिजेक्शन कैंडल को, पिछली कैंडल को आया है। तो यहाँ पे मैं श्योर था कि यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल आनी थी, इसकी वजह से मैंने डबल 400 के बजाय 800 का ट्रेड ले लिया है। वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है तो कोई बात नहीं। देखो दोस्तों, मेरा वीडियो हो सके तो क्या नाम है, रात में ही देखो टाइम निकाल के, क्योंकि उससे कुछ सीखने को मिलेगा। जल्दी जल्दी में देखोगे तो नहीं सीख पाओगे कुछ, ठीक ना। देख सकते हो फ्लक्चुएशन देख रहे हो कहाँ से कहाँ आ गई कैंडल। हल्का सा एंट्री मिस हुआ होता तो ट्रेड अपना लॉस भी हो सकता था। तो ये होता है मार्केट भाई, इसलिए बोलते हैं हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं है। तो आप देख सकते हो हंड्रेड पूरा हो गया, सिक्स डॉलर एक्स्ट्रा भी हो गया। दोस्तों जिनको भी सीखना है इसी तरह से आ, आ सकते हैं, आ, फीस नहीं लगेगा। टर्नओवर के लिंक से आपको अकाउंट बना के आना है और मैं अपने जैसे आपको बनाने की कोशिश करूँगा, अपना बेस्ट देने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।